पैट पर लगी और अमपायर ने फोरण ही आउट करार दिया सदरन पंजाब को पहला नुकसान उठाना पड़ा यहाँ पर पहली गेंद पर इससरा खुरम शेहजाद की वापसी रंग लाई भलोचिस्तान के लिए पिछला बॉल बीट हुए थे बाएर निकला था यह थोड़ा सा निप बैक किया अंदर और फ्रन्ट फूट कहीं भी प्लांट नहीं हुआ और एक असान फैसला वफार काजमी का और आता ही खुरम शेजाद ने अपनी ट्रेजन्स जो है वशो की है साथन पंजाब का पहला नुकसान एक पे एक आउट खुरम बगहर कोई जैन बगहर कोई रंड बनाए पविलियन वापिस बिल्कुल भी ना आशना नहीं है यह देके इन स्विंग पर अपने दाम में ले आए पहले गेंद को दूर गिराया और अपना तवाजन बरकार नह करना चाहिए था लेकिन अब तेर हो चुकी अच्छा शौड लगाया गेंड डिफ्लेक्ट होकर आई अच्छी शुरुआत पुरे इतमाद लग रहे हैं सुहे मकसूद और आज भारी जिम्दारी होगी इन पर के अपनी टीम के लिए अच्छे रंज करें सीधे बले से खेला आने दिया बॉल को अपने पास और शांदार शाट हिमाम अलहग ने गेंड की रफ़तार कम की डाइव करके लेकिन दूसरा रंड लेने से बाज नहीं रख सके जीशान अश्रफ को इस पहले ओवर के एक्तताम पर सदरन पंजाब में बनाए हैं च्छे गैब में खेला हैं खासा खुला मैदान मिला सुहे मकसूद को दो रण का एज़ाफ़ा उनके स्कोर में होगा लग साइड में खिला है फिल्डर स्कुएर के पीछे थे नहीं पहुंच सकेंगे पहला चौका आज के दिन का दोनों बॉलर्ज सुहेव मक्सूद के सबर का इंतिहान ले रहे थे बिल आखिर उनने गेम को बाउंडरी का रास्ता दिखाया अच्छा रिस्ट वर्ग वेट किया बॉल का आने दिया और बिलकुल अपनी आँखों के लीचे अच्छा इस्तमाल किलाईयों का किया और चार रंज हासल किये और फ्लिक किया फिर खुला मैदान मिला और गेंड दन दनाज भी चली गई एक बार फिर ज्यादा कुछ सर्फ नहीं की और यह सरसर टाइमिंग थी सुह मक्सूद की लाइन और लेंथ अच्छी नहीं है खुरम की कि काफी सॉलिड एरिया है सिर्फ थोड़ा सा जाब किया और तोड़ती हुई गई गेंद पांडरी के पार यह सल के बाद दूर खेला विगट की पर बिसमिला से चार रंस इस बार बाड़ी लाइन पर गेंद आई ओफ तपैट गई स्ट्रॉगल का रहे हैं इस वक्त पूरम यह एरिया जो है वो कोई खास मदद नहीं देगा इन्हें और पैट की मदद से बेस इतनी थी के बीट किया कीपर को भी और उसके बाद पांडरी के लिए बाल जो है वो पायर बीट किया पॉइंट को अच्छा टाइम की आउए स्टोक है चार रंस वन जाएंगे पहला चौका जीशान अश्रफ के बल्ले से जिसके लिए उन्हें चार और सक इंतजार करना पड़ा अच्छी पुरितमाच शॉर्ट दिशान अश्रफ की जानब से आउटसाइड आफटम थी लेंथ और विट्स दोनों मिल गए थी सरफ बल्ले का फेस दिखाया और अच्छी टाइमिंग चार रंस के लिए यहां क्योंके देर से खेला इसलिए यासिर शॉर्फ को बीट किया बाउंटी लाइन से खुरम के पास भी कताई मौका नहीं था हवा में खेला चार रंस लाजवाब शॉर्ट इस बार लंथ मिली जाज़िब नज़र काफी खिजावा बॉल था और काफी टाइम मिल गया था इन फिल्ड क्लेर करने के लिए जिशान को बाटम हैंड आया नज़र में और बास थानी मिड़ान को क्लेर करके चार रंस असल किये एक बार फिर खुब्सूर्ट इस खेला फ्रील्डर दबाव में हैं बाउंडरी पर अमादबट रोपने से कासे रहे बैक टू बैक बाउंडरी जिशान अश्रफ के लिए इस वार सिर्फ और सिर्फ रफ्र रफ्र को काम में लाए डाद देनी पड़ेगी जिशान की कटर करवाया था लेकिन मदम हातों से प्लेस किया गाप में और बास अनी चारंस हासल किये पेस आफ ती लेकिन ताइम इंकी कमाल कि थी अ हाथ टृ यहां यान अ या वजुब दोर कैंचा और कि लेकि slowerुटüyorsun आफ और आ इंकी दाव परो ऑन सिर्फ दोल्स कामी ऑम trigger उब का तो한다 but once he has the timing it crosses the boundary line very easily it's one to 20 runs now before this he only had 18 in the first two games squeezed away again that's another boundary so they're coming thick and fast now likes to time it opens the bat up guides the ball again not trying to over hit it that's the toe into the bat so it hasn't traveled very far this should be out it is out goodness me throwing that away was hitting the ball nice and crisply just looking good the maid was struggling and suddenly is dismissed you've got to capitalize once you get started you've got to capitalize and this was there to be hit but he was away he was playing away from the body in the end just threw his bat there and a comfortable catch and he knows that he has thrown his wicket away as you play a little punch down the ground sort of punch again this time on the offside from left-hander as I'm fine push the Shah who will be given the big responsibility of rescuing the middle order in t20 world cup t20 they are not coming and facing most deliveries plus I think more importantly you can get a little bit of time to take you take a little bit of effort to get the pace the track get used to the bowlers and then you can go you're naturally an aggressive player that's why in that medal order that's why you've been selected to do it that sort of job to get up there a little bit early you've got a little bit more time to get in that's a very good over and it's really good work four from it 50 on the board 50 for two it is after six six